उपयोगी और हानिकारक सूक्ष्मजीव। बैक्टीरिया, आर्किया, कवक अर्थात फंगी, शैवाल अर्थात अलगेई, एक कोशीय जिन्हें प्रोटोजुआ कहते हैं और वायरस ऐसे विभिन्न प्रकार के सूक्ष्म जीव हमारी धरती पर लगभग 3500 अरब सालों से पाए जाते हैं। यह कहना अधिक उचित होगा कि सिर्फ़ ये ही जीव विश्व प्रगति के आरंभिक काल से धरती पर रह रहे हैं। जब धरती ठंडी हुई तब पानी का निर्माण हुआ, जो इन सूक्ष्म जीवों के विकास के लिए सहायक सिद्ध हुआ। प्रतिकूल परिस्थितियों में वर्तमान के अर्किया से मिलते जुलते जीवों ने अपने अस्तित्व को बनाए रखा। वे उस विषम वातावरण में भी ज़िंदा रहे। लगभग 2800 अरब वर्षों पूर्व की बात है। प्रकाश संश्लेषण का कार्य करने वाले साइनोबैक्टीरिया दिखाई देने लगे होंगे। ये बैक्टीरिया बहुत बड़े और वैविध्यपूर्ण गुटों में पाए जाने वाले बैक्टीरिया हैं। इन जीवों में एरोबिक अर्थात ऑक्सी प्रकाश संश्लेषण की क्षमता थी। ऐसा माना जाता है कि इन्हीं के कारण पृथ्वी के वातावरण में ऑक्सीजन की मात्रा में बढ़ोतरी हुई होगी। वातावरण में ऑक्सीजन की बढ़ोतरी के कारण नए प्रकार के एरोबिक अर्थात ऑक्सीजन का उपयोग करने वाले सूक्ष्म जीवों का विकास हुआ। इन जीवों ने धरती के हर आवास योग्य स्थान पर अपनी बस्तियों को बसाना आरंभ किया। सूक्ष्म जीव लगभग हर एक स्थान पर पाए जाते हैं। इतना ही नहीं, ये जीवन के हर आयाम को प्रभावित करते हैं। इनके अद्भुत रूप और आकार होते हैं। इनका आवास गर्म झरने से लेकर ठंडे अंटार्कटिका तक कहीं भी हो सकता है। इतना ही नहीं, ये जीव प्राणियों के शरीर में और पेड़ पौधों में भी पाए जाते हैं। सूक्ष्म जीव प्रकृति में अकेले नहीं रह पाते। वे अन्य प्राणियों के साथ और उनके वातावरण से हमेशा आंतरक्रिया करते रहते हैं। अनेक सूक्ष्म जीव वातावरण के अन्य जीवों से एक प्रकार का संबंध स्थापित कर लेते हैं। ये जीव सहजीवी संबंधों को दर्शाते हैं। उदाहरण के लिए परजीवी संबंध जिसमें प्रक्रिया के दौरान संबंधित नस्लों में से किसी एक नस्ल को हानि पहुँचती है, या फिर पारस्परिक संबंध जिसमें दोनों नस्लों को लाभ पहुँचता है। मानव को अनेक बार इस प्रकार के संबंधों से लाभ पहुँचता है और अनेकों बार हमें इन सूक्ष्म जीवों से नुकसान भी होता है। चलिए सूक्ष्म जीवों के इस शानदार दुनिया की सफ़र करते हैं और समझते हैं कि वे हमारे लिए किस प्रकार से लाभदायक हैं, वे हमें किस प्रकार हानि पहुँचा सकते हैं। साथ ही हम यह भी समझेंगे कि ये अद्भुत जीव किस प्रकार निर्माण होते हैं और उनके द्वारा निर्माण किए गए उत्पाद हमारे लिए क्यों महत्वपूर्ण हैं।